नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हम आपके सामने कोई भी न्यूज़ हो या जॉब इन्फॉर्मेशन हो जल्दी से जल्दी पहुंचाएँ। धन्यवाद। हम लोग आज का न्यूज़ देखेंगे कि पारा शिक्षक से ये न्यूज़ मेरा रिलेटेड है और ये बहुत ही बड़ी खबर है पारा शिक्षक के लिए कि अब देखिए गोड्डा में आ रहे हैं अमित शाह जी। अमित शाह आएँगे जो भाजपा के अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं भाजपा भाजपा के वे। अगर हो सकता है पारा शिक्षकों के लिए यह बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। मान लीजिए अगर यदि कोई विरोध करेंगे पारा शिक्षक का वहाँ पर तो हो सकता है कि अमित शाह ऐसे कुछ सोचें और तुरंत से तुरंत मतलब कुछ पारा शिक्षकों के लिए लागू कर दें और पारा शिक्षकों की मांग को अप्रूव किया जाए। इस तरह अगर मतलब बहुत ही अच्छी खबर है कि पारा शिक्षक आ रहे हैं। और जैसे हाल फ़िलहाल में मोदी मोदी जी भी आए थे पलामू में, लेकिन वहाँ तो पारा शिक्षक कुछ किए नहीं तो इसलिए अब पारा शिक्षक चुप नहीं बैठने वाले हैं, इसलिए अमित शाह आ रहे हैं तो ये चांस को अब खोना नहीं चाहते हैं पारा शिक्षक। अब देखिए हो सकता है पारा पारा शिक्षक जो, पारा शिक्षक को मांग को लेकर अमित शाह कुछ सोच विचार करेंगे और कुछ कर सकते हैं। झारखंड के सीएम रघुवर दास को फोर्स दबाव दे सकते हैं ताकि अभी अभी क्योंकि अभी चुनावी मुद्दा आ रहा है सामने, इसलिए हो सकता है। इसलिए दोस्तों आज अच्छा खबर है पारा शिक्षक के लिए कि अब 19 जनवरी को आ रहे हैं, भाजपा के अध्यक्ष आ रहे हैं अमित शाह जी, और वहाँ पर जो है और ये जो आ रहा है गोड्डा में आ रहे हैं, हो सकता है पारा शिक्षकों का ऐसे विरोध कर सके, विरोध करे पारा शिक्षक इसका, अमित शाह, अमित अमित शाह जी का। चलिए हम लोग देखते हैं, थोड़ा न्यूज़ इसको पढ़ते हैं। देखिए 19 जनवरी को जो है गोड्डा में आने वाले भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के कार्यक्रम का विरोध करेंगे। राज्य के विभिन्न जिलों में पारा शिक्षक 18 जनवरी से गोड्डा में जमा होने लगेंगे। देखिए बहुत सारा मतलब ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने वाले हैं। पारा शिक्षक एकदम अठारह जनवरी से ही आने वाले हैं और उन्नीस जनवरी को आने वाले हैं गोड्डा अमित शाह जी। <coughs> तो हो सकता है ऐसे वो काम बन सके पारा शिक्षक का, मानदेय वेतन बढ़ा सके जैसे, और अस्थायी रूप हो सकता है कि कर सके, ताकि चुनावी मुद्दा सामने आ रहा है इस तरह करके हो सकता है। आइए हम लोग कुछ इसका महत्वपूर्ण देखते हैं थोड़ा क्या क्या है इसका न्यूज़ है। सरकार की ओर से अगर अगर पारा शिक्षकों की मांग पूरा करने की घोषणा नहीं की गई तो पारा शिक्षक कार्यक्रम भाजपा के राष्ट्र अध्यक्ष विरोध करेंगे। देखिए पूरा एकदम पारा शिक्षक के द्वारा धमकी दिया गया है, पूरा एक मतलब बोला गया है कि अगर यदि अब सीएम को मतलब बोला गया डायरेक्ट, मतलब इसको बोलना मतलब कि पारा शिक्षक का बोलना मतलब कि सीएम का एकदम सीएम को डायरेक्ट बोलना कि एकदम अगर यदि नहीं मानेंगे तो इस बार एकदम अमित शाह का विरोध करेंगे ही। पिछले बार मोदी जी आए तो उसका तो विरोध नहीं कर पाए, लेकिन इस बार हमको जहाँ तक लग रहा है कि एकदम पक्का से पक्का करेंगे, क्या कि रघुवर सरकार जी तो पता नहीं मानेंगे कि नहीं मानेंगे, लेकिन इस बार हमको लग रहा है कि अमित शाह जी का हम विरोध कर सकते हैं पारा शिक्षक। यह फैसला एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने लिया है।
मोर्चा के संजय दुबे ने कहा कि राज्य के पारा शिक्षक गत दो माह से हड़ताल पर है। विद्यालय में पठन पाठन में बाधित है, पर सरकार की ओर से वेतनमान देने पर कोई निर्णय नहीं लिया जा रहा है। जब तक पारा शिक्षकों की मांग पूरा नहीं होगी, आंदोलन जारी रहेगा। <coughs> देखिए, हमको लग रहा है पता नहीं क्या होने वाला है, समझ में नहीं आ रहा है। चलिए नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं। पारा शिक्षकों की मांग पर विचार के लिए गठित उच्च स्तरीय कमेटी की बैठक 17 जनवरी को होगी। शिक्षा मंत्री अध्यक्षता में होने वाली बैठक में एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधि भी भाग लेंगे। उल्लेखनीय है कि पूर्व में शिक्षा मंत्री के साथ पारा शिक्षकों की दो बार वार्ता हुई थी, दोनों वार्ता विफल हो गई थी। देखिए, जो वार्ता हुआ था वो वार्ता तो समझौता हुआ नहीं, विफल हो गया था। लेकिन इस बार देखिए अगर यदि हो सकता है मतलब मान सकते हैं तो फिर भी कोई चांस नहीं है। फिर भी देख लीजिए, अगर यदि मान लेता है ठीक, नहीं मानते हैं, यदि नहीं मानेंगे तो इस बार तो हमको लग रहा है कि पारा शिक्षक का, पारा शिक्षक जो है अमित शाह का ज़रूर विरोध करेंगे। और ये राज्य के देखिए थोड़ा कुछ और पढ़ते हैं। राज्य के पारा शिक्षक की हड़ताल सोलह जनवरी को दो माह पूरा हो रहा है, हो गया। राज्य में लगभग सड़सठ हज़ार पारा शिक्षक सोलह नवंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर है। पूरा एकदम पाठन पाठन कार्य बंद हो गया है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। कोई भी इस तरह का न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल सब जुड़े रहें। धन्यवाद।